Hello friends, welcome to Literary Scholar channel. और आज मंडे है, आज आपके पास तीन वीडियो आएंगे क्योंकि तीन दिन से वीडियो नहीं पड़ा है। सो तीन वीडियो आपको आज अवेलेबल हो जाएंगे। और आ, अभी जो वीडियो आप देख रहे हो वो paradise lost के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन का वीडियो है। तीन paradise lost से रिलेटेड वीडियो आएगा आज और एक जो है लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड वीडियो आएगा। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं, पहली बार इस चैनल को विज़िट कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं इस पे हम इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं, एक्सप्लेनेशंस लेकर आते हैं और लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको आपके साथ शेयर करते हैं। और अगर आप इस चैनल पे ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं तो thank you for trust, showing trust in me and supporting me. So चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो पिछले वीडियो में हमने देखा paradise lost के कि किस तरीके से दो और पेगन डीटीज़ के बारे में मिल्टन हमें ब्रीफ कर रहे हैं कि वो किस तरीके के डीटी हैं और किस तरीके से उनको उन्होंने मेंशन किया है अपने बुक में कि वो आ, वो किसी भी तरीके का शेप एज्यूम कर सकते हैं, male and female sex both वो चाहे तो एज्यूम कर सकते हैं अपने ऊपर, मतलब ले सकते हैं, कोई भी रूप धारण कर सकते हैं अपने मटेरियल बॉडी में। सो उन्हीं उन्हीं डीटी के बारे में आगे फर्दर वो बात करते हैं और कहते हैं कि ये जो दो पेगन डीटी हैं जिसमें से एक का नाम बालिम है या बाल भी उनको कहा जाता है और एक का नाम जो है एस्ट्रॉथ है। तो इसमें जो मेल वर्जन अगर वो आता है, मतलब अगर आ, ये जो डीटी है, पेगन डीटी है, वो मेल फॉर्म अगर लेती है, बॉडी मेल का बॉडी लेके आता है, प्रेजेंट होता है, तो वो बालिम होता है, वो फर्टिलिटी गॉड के रूप में उसकी पूजा की जाती है। और जब ये फीमेल फर्टिलिटी गॉडेस के रूप में आती हैं तो वो एस्ट्रेट या एस्ट्रॉथ करके जो है रूप लेते हैं। तो आगे इसी के बारे में हम पढ़ते हैं कि with these in troop came Astaroth whom Phoenician called Astarte queen of heaven. ठीक है, क्वीन ऑफ हेवन और crescent's horn to whose bright image nightly by moon Sidonians, uh, Sidonians virgins paid their vows and songs. In Sion also not unsung were stood her temple on the offensive mountain built by the Oxarian kings whose heart, though large, beguiled by fair idolatress, fell the idols foul. To the to idols foul. तो इतने लाइन का आज एक्सप्लेनेशन देखेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी सारे रेफरेंसेस हैं, इस वजह से छोटा सा ही आ, मैंने उठाया है because जब रेफरेंस के साथ आप एक्सप्लेनेशन देते हो तो वो काफ़ी बड़ी वीडियो हो जाती है, इसलिए मैं छोटा रखूँगी। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या रेफरेंस है। तो पहली वो बात बोलते हैं कि जो आ, इन सभी ट्रूप्स के साथ, ठीक है, ये सभी के साथ जो फीमेल गॉडेस के रूप में जो सामने नज़र आती हैं वो हैं एस्ट्रॉथ, क्योंकि इसमें उन्होंने एस्ट्रॉथ का रूप लिया हुआ है। तो with these in troop came Ashtaroth whom the Phoenician called Astarte. ठीक है, अब ये कह रहे हैं कि इनके कंपनी के साथ एस्ट्रॉथ जो है निकल के सामने आती हैं मिल्टन के बुलाने पे, जिनको कि फिनिशियंस ने, फिनिशियंस कौन लोग हैं? Resident of ancient Middle East civilization के जो रहने वाले हैं उनको फिनिशियन कहा जाता है। Called Astarte queen of heaven with crescent crescents horn. ठीक है, क्रेसेंट्स हॉर्न मतलब कि अब एस्ट्रैट के बारे में आप जानें कि एस्ट्रैट को कहते हैं कि गॉडेज ऑफ वॉर, कुछ लोग इसको sexual goddess of sexual love के रूप में भी आ, इन इनकी मान्यता है, इनकी कुछ लोग इनको मानते हैं, और फीमेल फर्टिलिटी गॉडेस के रूप में भी इनको देखा जाता है। ठीक है, तो ये जो है ये मिडिल ईस्ट में, एंशिएंट मिडिल ईस्ट में चीफ डीटी के रूप में ये जानी जाती थी। और बेसिकली लेबनान जो प्लेस है वहाँ के आसपास के जो लोग थे, जो ओल्डेस्ट फिनिशियन थे, वो इनको थर्ड मिलियन मिलेनियम बीसी में इनकी पूजा वहाँ शुरू की थी। ठीक है, तो इसमें जो फीमेल वर्जन ऑफ ये जो गॉड है, जो कि दोनों सेक्स ले सकते हैं, मेल भी हो सकते हैं फीमेल भी हो सकते हैं, तो उसका जो फीमेल वर्जन है वो है एस्ट्रैट, जिनके बारे में मिल्टन अपने इसमें paradise lost में बात कर रहे हैं। तो इनको क्वीन ऑफ हेवन के रूप में भी देखा जाता था। और इनके बारे में एक रेफरेंस ये आता है, एस्ट्रैट के बारे में रेफरेंस ये आता है कि जो किंग सोलेमन थे, सोलेमोन, उन्होंने जो शादियां की थी अपनी, जो उनकी फॉरेन वाइफ्स थी, वो इनको फॉलो करती थी एस्ट्रैट को। और as a goddess of Sidonian, मतलब जो है वहाँ पे उनको एज ए गॉडेज ये लोग मानते थे। और लेटर एक कल्ट डेवलप हो गया इस डीटी की, पेगन डीटी, ये जो एस्ट्रैट है उनका एक कल्ट जैसा डेवलप हो गया। और इन्हीं के आ, मतलब अपनी अपनी वाइफ्स के इन्फ्लुएंस में आके किंग सोलेमन ने इनका एक टेम्पल बनवाया माउंट ऑलिव में। ठीक है, माउंट ऑलिव जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि माउंट ऑलिव जो है वो जीसस जहाँ से हेवन की तरफ एक्सेंट किए थे और इसमें बिब्लिकल डेजिग्नेशन भी इसको दिया गया है as a mount of corruption. क्यों? क्योंकि यहाँ से ही आइडल वर्शिप की शुरुआत मानी जाती है बाय किंग सोलोमन, ठीक है। तो सोलोमन जो किंग थे उन्होंने यहाँ पे कई सारे माउंट ऑलिव पे कई सारे गॉड्स के ऑल्टर बनवाए थे, टेंपल बनवाए थे और वहीं से आइडल वर्शिप उन्होंने शुरू की थी। तो ये जो एस्ट्रेट है, ऐसा मिल्टन का ऐसा मानना है कि इनका भी एक कल्ट निकल पड़ा था और मौलिक एंड किमोश जो फॉलन एंजल्स हैं उनके साथ साथ इनका भी टेंपल किंग सोलोमन ने या सोलोमन ने, किंग सोलोमन ने इनका भी जो टेंपल है वो उसी माउंट ऑलिव पे बनवाया था, इस जो डीटी हैं उनकी। और इनकी इन्फ्लुएंस क्यों ज़्यादा हो गया? क्योंकि इनकी जो किंग सोलोमन की जो वाइफ्स थी वो इनकी फॉलोअर थी इस डीटी की जो फीमेल गॉडेस हैं। और इस तरीके से मतलब फिनिशियंस ने इन इनको एज ए कल्ट इंट्रोड्यूस किया इन their colony, ठीक है, मिडल ईस्ट में एक कल्ट जैसा डेवलप हो गया इस गॉडेस को लेके। तो ये एस्ट्रैट के बारे में कुछ रेफरेंस है जो कि अगर आप रेफरेंसेस के रूप में देखोगे तो ये रेफरेंस निकल के आता है कि इनको इजिप्ट में भी कुछ लोग मानते थे, लेबनान के एरिया में भी इनका इन्फ्लुएंस रहा है, माउंट ऑलिव पे इस इनका टेंपल भी रहा है जो कि किंग सोलोमन ने बनवाया। और लेटर जो किंग जोशाया हुए उन्होंने इन सभी को डिस्ट्रॉय करके ऑल्टर को डिस्ट्रॉय किया था। तो ये रेफरेंस इनके साथ भी आता है। तो अब ये तो है आपको इसके रेफरेंस के बारे में पता चल गया। अब इसमें ये लाइन में क्या कह रहे हैं कि इन्हीं के साथ सभी, इन्हीं सभी कंपनीज़ के साथ एस्ट्रॉथ भी निकल के आई और वो एस्ट्रॉथ जिनको फिनिशियन जो हैं वो Astarte as a queen of heaven के रूप में वर्शिप करते हैं। और ये जो है क्वीन ऑफ हेवन, इनके पास, इनके सिर के पास मतलब हॉर्न के आकार का, क्रेसेंट के आकार का इन्होंने मुकुट पहन रखा है, हॉर्न है उनके। और उनके कहीं कहीं जब आप एस्ट्रैट के पिक्चर्स देखोगे तो उनके सिर पे मतलब जैसे लगता है कि हाफ मतलब कटा हुआ चाँद है, ठीक है। उनके हॉर्न भी हैं जो कि एक क्रेसेंट शेप में दिखते हैं और उन उनके जो सिर पे कटा हुआ चाँद का भी शेप निकल के आता है। तो इस तरीके से उनका अपीयरेंस है उस डीटी का, जो फीमेल डीटी है। फिर to whose bright image nightly by the moon Sidonian virgins paid their vows and songs. तो इसमें ये आगे कह रहे हैं कि ये जो क्रेसेंट उनके सिर पे है वो मून क्रेसेंट के रूप में वो नज़र आता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और जो फिनिशियन मेडन्स हैं, मतलब जो फिनिशियन विमेंस हैं, जो वहाँ के लोग, वहाँ की जो मेडन विमेंस हैं, वर्जिन गर्ल्स हैं, वो इनको होमेज प्रेजेंट करती हैं टू हर ब्राइट इमेज, और वो उनके लिए गाना गाती हैं इस इनके लिए, एस्ट्रैट के लिए। और रात में उनको मूनलाइट में इनकी वर्शिप होती है। और ये सायन में भी, ठीक है, सायन में भी इनकी वर्शिपिंग होती है। तो सायन इन द सेंस अगर आप इनको देखें तो ये एक तरीके से वही जो सीरिया और लेबनान के आसपास का इलाका है उसी को सायन, सायन सिटी है वहीं पे, उसको देखते हैं, ऐसे बोला जाता है। तो वहाँ पे भी इनकी वर्शिपिंग होती है और माउंट ऑलिव पे इनका जो है टेंपल बिल्ड किया गया। Her temple stood on the Mount Olive built by the Solomon who was मतलब बहुत अपने मिस्ट्रेसेस, अपनी वाइफ से इन्फ्लुएंस होके जो किंग सोलोमन थे वो इनका टेंपल वहाँ पे बनवाया था माउंट ऑलिव पे। तो ये इतने तक का। अब यहाँ जो ये ऑक्जेरियन किंग के बारे में जो बोल रहे हैं, तो ऑक्जेरियन किंग मतलब किंग सोलोमन, ठीक है। और ऑक्जेरियन का मतलब होता है कि एक्सेसिवली फॉन्ड ऑफ या सबमिसिव टू his wife. कोई ऐसा इंसान जो कि अपनी वाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा डिवोटेड होता है या बहुत ही उनको बहुत प्यार करता है, उनके हिसाब से ही अपनी लाइफ को अगर जो जीता है, तो वो ऐसे इंसान को कहते हैं ऑक्सोरियन। तो इस, इस वर्ड का मतलब यहाँ तो ऑक्सोरियन किंग का मतलब वही किंग सोलोमन का यहाँ रेफरेंस है, जो कि अपने वाइफ के उसमें आके, इन्फ्लुएंस में आके, ठीक है, और उन मतलब कहा जाता है बिगाइल्ड का मतलब हो गया कि सिड्यूज, मतलब कि करके उनके, उनको किंग को सिड्यूस करके उनके वाइफ्स ने एक टेंपल बनवाया वहाँ पे अपने जो जिनको ये फॉलो करती थी इनकी वाइफ, किंग सोलोमन की वाइफ्स जिनको फॉलो करती थी, और वो यही गॉडेज हैं, गॉडेज एस्ट्रैट, जिनको क्वीन ऑफ हेवन भी कहा जाता है, और इनको गॉडेज ऑफ वॉर के रूप में भी देखा जाता है, गॉडेज ऑफ सेक्सुअल लव के रूप में देखा जाता है, और कहीं-कहीं इनका रेफरेंस एज ए फर्टिलिटी के लिए भी, एज ए फर्टिलिटी डीटी के रूप में भी आ, इनकी वर्शिपिंग होती है। तो I hope कि आपको आ, कुछ यहाँ पे रेफरेंस क्लियर हुआ होगा कि एस्ट्रैट कौन है और किस तरीके से उनका, उनकी वर्शिपिंग होती है और कहाँ उनका टेंपल है। तो ये सारी चीज़ें मिल्टन ने उस गॉडेस के बारे में बताया है। अब नेक्स्ट जो है लाइन हम यहाँ से शुरू करेंगे और इसके आगे से शुरू करेंगे और अभी इसका वीडियो नेक्स्ट वीडियो उसी का आएगा। तो चलिए इसी के साथ आशा करते हैं कि आपको कोई ये एक्सप्लेनेशन क्लियर हुआ होगा। इसमें मिल्टन ने सिर्फ उनके एक्सप्लेनेशन दिए हैं कि वो किस तरीके की डीटी हैं, उनको कौन पूजता है, कहाँ उनकी पूजा होती है, किस इलाके में और कहाँ उनके टेंपल हैं। तो उनका बस एक इंट्रोडक्शन के रूप में यहाँ पे तीन चार लाइन में उनको दिया गया है। अब नेक्स्ट जो फॉलन एंजल है उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और अगर आपको कुछ डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि आपके डाउट को मैं क्लियर कर सकूँ। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Stay blessed and thank you for watching this video.